आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, हमारा क्वेश्चन गिवन है कि ये beam of light converges at point P. ठीक है, एक बीम ऑफ लाइट है जो कि पॉइंट P पे कन्वर्ज कर रही है। अब कह रहे हैं उनके बीच में 12 सेंटीमीटर से P से 12 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे एक लेंस रख दे रहे हैं, तो अब हमारी बीम कहाँ कन्वर्ज होगी। ठीक है, फर्स्ट केस है कि अगर लेंस हमारा कन्वेक्स हो और focal length 20 हो, एंड सेकंड केस में कि अगर concave lens हो और focal length 16 centimetre हो, तो दोनों केस में हमें बताना है कि अब हमारी जो लाइट है वो कन्वर्ज होके कहाँ जाएगी। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग फर्स्ट केस सॉल्व करते हैं कि अगर हमारा लेंस जो है convex lens हो with a focal length, okay sorry convex lens with a focal length 20 centimetre. Okay, suppose ये आपकी फिगर हमने कुछ ऐसे बनाया, देखिए कि पहले हमारी जब लाइट पड़ रही थी जब, तो यहाँ पे P पे गिर रही थी लाइट, ठीक है, यहाँ पे कन्वर्ज हो रही थी। अब इसके बीच में 12 सेंटीमीटर पे हमने कन्वेक्स लेंस रख दिया। ठीक है, तो कन्वेक्स लेंस कैसा होता है, कन्वर्जेंट होता है, हम जानते हैं। ठीक है, कन्वर्जेंट लेंस होता है मतलब हमारी राइट लाइट जिस पे पड़ेगी तो कन्वर्ज होके इनके बीच में कहीं बनेगी, ठीक है, इनसे दूर ना होके इनसे कम कहीं किसी डिस्टेंस पे बनेगी। अब कितने डिस्टेंस पे बनेगी वो हम निकाल लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे अगर कहीं पे सपोज हम लोग मान लेते हैं कि यहाँ कहीं पे कन्वर्ज हो रही है, ठीक है, तो ये जो पॉइंट P है, अब यहाँ पे ये P जो है एक वर्चुअल, वर्चुअल ऑब्जेक्ट की तरह काम करेगा। ओके, वर्चुअल ऑब्जेक्ट की तरह काम करेगा। ठीक है, तो यहाँ से आप देखिए, पहले हम लोग देख लेते हैं हम साइन कन्वेंशन क्या लेंगे, तो हमें पता है कि जिस तरफ हमारी रेज जाती है, ठीक, उधर हम लोग क्या लेते हैं, पॉजिटिव लेते हैं, और उसके अपोजिट डायरेक्शन में हम लोग निगेटिव लेते हैं, साइन कन्वेंशन। ओके, तो हमारी रेज इस डायरेक्शन में जा रही है तो यहाँ से पॉजिटिव लेंगे। ओके, लेंस से, तो लेंस से ऑब्जेक्ट की दूरी क्या होगी, राइट साइड है तो यू आपका पॉजिटिव होगा, यू इक्वल टू कितना हो जाएगा आपका 12 सेंटीमीटर। ओके, वी हमें निकालना है एक तरह से, ऑब्जेक्ट कहाँ बनेगा या कहाँ पे कन्वर्ज होगी वो हमें फाइंड आउट करना है। एंड जो है focal length of convex lens हमें गिवन है 20 सेंटीमीटर। ओके, जो कि पॉजिटिव होता है, सिंस हम जानते हैं कि हमारा कन्वर्जेंट होता है, तो इस वजह से जिस साइड में हमारा सपोज इधर से ऑब्जेक्ट आ रहा है तो आपकी फोकल लेंथ जो कन्वर्जेंट होती है ऑब्जेक्ट इधर बनता है, तो फोकस हमारी इधर मिलता है हमें, इसलिए हम लोग हमारी जो कन्वेक्स लेंस होता है हमेशा उसका focal length पॉजिटिव होती है और अपोजिट होता है जस्ट उसके concave lens में। ठीक है, concave lens डाइवर्जेंट होता है, इसी वजह से इसकी focal length जो आती है निगेटिव आती है। ठीक है, तो क्योंकि इसकी जो इसका जो ऑब्जेक्ट बनता है जस्ट अपोजिट पीछे की डायरेक्शन बनता है, मतलब इधर बनता है। ठीक है, तो यहाँ से हम लोग जब इसको सॉल्व करेंगे तो लेंस फॉर्मूला लगाएंगे यहाँ से, तो one by V minus one by U equal to क्या हो जाएगा आपका वन बाई एफ। ओके, तो यहाँ से वैल्यू पुट करेंगे तो वन बाई वी क्या हो जाएगा वन बाई एफ यानी कि one by twenty plus one by V U यानी कि वन बाई ट्वेल्व। ओके, इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा आपका twelve plus twenty thirty two divide by twelve into twenty. Okay, four से कट करिए, फोर एट जा फोर थ्री जा, ओके, फोर टू जा, फोर फाइव जा, टू बाई एट आएगा, okay, sorry fifteen, two by fifteen, यानी कि वी आपका आ जाएगा fifteen by two means seven point five centimetre, ठीक है। तो आपका ऑब्जेक्ट अब कहाँ पे कन्वर्ज होगा, वो हमारा लेंस से 7.5 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे, यानी कि यहाँ से इसकी डिस्टेंस कितनी होगी, यहाँ तक कुछ ये आएगा 7.5 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे, ये आपका P डैश ले लेते हैं, ये यहाँ पे कन्वर्ज होगा इस केस में, ठीक है। तो ये हमारा फर्स्ट पार्ट का आंसर हो गया। सेकंड पार्ट में आते हैं हम लोग बी, कि जब हमारा लेंस क्या हो, concave लेंस हो, ठीक है, जिसकी फोकस दूरी हमें गिवन है f equal to sixteen centimetre. तो इसका फिगर देखते हैं कैसे बनेगा, ठीक है। तो हमने ये देखिए मैंने बना दिया, ये पहले P पे कन्वर्ज हो रहा था, अब अगर हमने इसमें concave lens रख दिया, जो कि हमारा concave लेंस कैसा होता है, डाइवर्जेंट इन नेचर, ओके, ये डाइवर्जेंट होता है नेचर में, तो मतलब डाइवर्ज करेगा, तो मतलब जो रेज आएंगी वो कहीं इनसे दूर कहीं पे ऑब्जेक्ट बनेगा, अब इस तरफ बनेगा, इस तरफ बनेगा, उसके लिए हम लोग पहले इसको सॉल्व कर लेते हैं। देखते हैं हमारा यू, यू क्या हो जाएगा, आप सेम यू तो सेम रहेगा हमारा, ठीक है, साइन कन्वेंशन सेम वही लीजिए कि जिस डायरेक्शन में आपकी रेज जा रही है उधर पॉजिटिव और उसके अपोजिट डायरेक्शन में आप निगेटिव लीजिए, ठीक है। तो यहाँ से यू आपका 12 सेंटीमीटर पॉजिटिव आएगा, ओके। वी हमें निकालना है और हमारा एफ गिवन है 16 माइनस सिक्सटीन सेंटीमीटर लेंगे, क्योंकि concave लेंस के लिए focal length निगेटिव होती है, ओके। तो यहाँ से आपका हो जाएगा one by V equal to one by F plus one by U, इसमें पुट करेंगे कितना आएगा, वन बाई एफ आपका one by minus sixteen plus one by twelve, ठीक है। तो इसको आप ले सकते हैं one by twelve minus one by sixteen, okay. तो सिक्सटीन माइनस ट्वेल्व हो जाएगा four divide by twelve into sixteen, four four जा वन बाई कितना हो जाएगा फोर्टी एट। तो यहाँ से वी कितनी आ जाएगी, वी आपका आ जाएगा फोर्टी एट सेंटीमीटर, ठीक है। तो यहाँ से आप देख रहे हैं कि हमारा जो वी आया है ऑब्जेक्ट, मतलब कहाँ पे कन्वर्ज हो रहा है, 48 सेंटीमीटर की डिस्टेंस पे, और पॉजिटिव आ रहा है, यानी कि हमारा राइट साइड में ही कन्वर्ज हो रहा है कहीं पे, यानी कि ये कुछ यहाँ से मुड़ेगा और आपका इतनी दूर यहाँ पे कहीं पे आके ये अब, अब जो है कन्वर्ज होगा यहाँ कहीं पे, ठीक है, जो कि जिसकी हमारी लेंस से डिस्टेंस कितनी होगी, यहाँ से अगर डिस्टेंस देखेंगे तो ये यहाँ पे जहाँ पे कन्वर्ज होगा वो 48 सेंटीमीटर की डिस्टेंस पे कन्वर्ज होगा, ये आपका P डैश आ जाएगा आंसर, ठीक है। तो ये आपका 48 सेंटीमीटर आ गया सेकंड का आंसर, ठीक है। ये दोनों आपके आंसर हो जाएंगे।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।